प्यारे छात्रों, आज का video है Oxford basic English grammar से और exercise है 24। और जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो है नंबर से अर्थात वचन से है, और यहाँ पे कहा जा रहा है नीचे दिए गए शब्दों के प्लूरल फॉर्म लिखे, अर्थात ये सिंगुलर है और इसका हमें प्लूरल लिखना है। तो आप जानते हैं जो नंबर जो होता है दो तरह का होता है, एक सिंगुलर नंबर और दूसरा प्लूरल नंबर। तो सिंगुलर नंबर में एक का बोध होता है, यानी कि एक वस्तु या व्यक्ति का बोध होता है, और प्लूरल नंबर में जो है अनेक, यानी एक से अधिक व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है। तो यहाँ पे जो काउ देख रहे हैं इसमें हम एस जोड़कर प्लूरल करेंगे। काउ यानी कि गाय, एक गाय, और अनेक गाय लिखना हो तो हम लिखेंगे काउज। क्या लिखेंगे? काउज, काउज लिखेंगे। अब देखिए कैट, तो इसमें भी हम एस जोड़ेंगे, लिखेंगे कैट्स, तो ये प्लूरल हो जाएगा कैट्स। डॉग, तो इसको आप लिखिए डॉग्स, डॉग्स। एंट यानी चींटी, तो इसको आप लिखिए एंट्स यानी कि चींटियां। बॉय, देखिए वाई है तो इसके लिए नियम है कि वाई को हटा के I S डाला जाता है, लेकिन वाई से पहले देखिए यहाँ पे जो है ये स्वर है यानी कि वॉवेल है, तो ये नहीं हटेगा और इसमें केवल एस लगेगा। क्या हो जाएगा? बॉयज। क्या हो जाएगा? बॉयज, बॉयज। पेन, तो क्या हो जाएगा? प्लूरल पेन्स। बुक, तो इसको आप लिखिए बुक्स, प्लूरल बुक्स। ब्रदर यानी भाई, तो ब्रदर्स हो जाएगा, ब्रदर्स। अब क्या है? नेम, तो इसको लिखिए नेम्स, नेम्स। ट्री, तो ट्री से बनाइए ट्रीज, प्लूरल ट्रीज। अब बेंच, यहाँ पे देखिए लास्ट में जो है सी एच आ गया है, तो इसके लिए नियम है यदि लास्ट में जो है सिंगुलर नाउन के लास्ट में सी एच हो या फिर एस एच हो या फिर डबल एस हो या फिर एस हो या फिर एक्स हो, तो उसमें जो है ई एस जोड़कर प्लूरल किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए सी एच है तो आप इसको बेंचेज लिखिए, B E N C H E S, यहाँ पे ई एस जुड़ा तो ये हो गया प्लूरल बेंच और ये हो गया बेंचेज। अब यहाँ देखिए क्या है इंच, तो इसमें भी वही है, तो इसको आप लिखिए इंचेज, इंचेज, ई एस जोड़िए। वॉच, इसमें भी सी एच है तो वॉचेज लिखिए, वॉचेज। और क्या है एस यानी गधा, तो एस एच हो जाएगा, एस एच, एस एच। फिश, तो फिश को लिखिए फिशेज, फिशेज। बस, तो ये हो जाएगा बसेज, एस है लास्ट में। बॉक्स, तो हो जाएगा बॉक्सेज, बॉक्सेज। डिश, तो डिश से बनाइए डिशेज, डिशेज। क्लास, तो डबल एस है तो क्लासेज हो जाएगा, क्लासेज प्लूरल। नेम, यहाँ पे देखिए डबल है, यहाँ भी नेम है, ये जो है एक्सरसाइज में है नेम, नेम, ये डबल लिख दिया है, तो आप हो सके तो बना लीजिए, यहाँ आप नेम्स लिख लीजिए या फिर छोड़ दीजिएगा, डबल है नेम्स। और यहाँ देखिए टेबल, तो क्या हो जाएगा टेबल्स, टेबल्स, इस तरह से।